हम सब की जिन्दगी में बारहां अक्सर किसी निकिसी बात पर किसी निकिसी वज़ा से किसी निकिसी चीज के बारे में हम सब रिजेक्शन का सामना करते हैं हम नोकरी के लिए अप्लिकेशन देते हैं और हम पाते हैं कि वहाँ से भी रिजेक्शन आता है कई बार हम कोई टेंडर भरते हैं कई बार हम कोई प्रपोजल देते हैं कई बार हमारा कोई प्रस्ताव होता है अक्सर जीवन में हमें rejection का सामना करना पड़ता है घर में भी इस्तित बहुत अच्छी नहीं है, कई बार ऐसा भी होता है कि आपने हमने कोई proposal दिया और इसने में पिता जी ने समझा दिया कि तुम तो चुपी रहो जब दो पैसा कमाना तब बनाना है हम अमिता बिचेन के बारे में बहुत अच्छी तरह जानते हैं वो कितने बड़े सूपरिस्टार है लेकिन एक समय ऐसा था जब उन्होंने सोचा था कि उन्हें All India Radio में announcer group में जाना चाहिए उनकी आवाज अच्छी है और यह सोचना भी लाजमी था और आपको जानकर आश्र होगा कि जिस आवाज की वज़े से आज वो जाने जाते हैं इसी आवाज की वज़े से उन्हें रिजेक्ट कर दिया गया था इसके बाद उन्होंने फिल्मों में माने की सोची और लगातार लगभग 12 फिल्में उनकी फ्लाप होई तो आप यह समझ सकते हैं कि 12-13 फिल्में फ्लाप होने का मतलब है कि जंता ने उन्हें रिजेक्ट कर दिया लेकिन उसके बाद उन्होंने हार नहीं मानी वो कोशिश करते रहे हैं और आप उसका प्रेनाम देख रहे हैं तो तो माइकल जार्डन जैसा खिलाडी हाई स्कूल में उसे ये कहके बास्केट बाल के टीम से अठा दिया गया था कि वही तुम थोड़ा चोटे हो और जब वो अपने खेल की चमक बिखेर रहे थे उस वक्त भी एडी डास ने उन्हें स्पॉंसर करने से मना कर दिया ये कहकर कि आपकी हाईट 6 फूट 6 इंच है और ज़्यादा होनी चाहिए ये दूसरी बात है कि बाद में नाइके ने उन्हें स्पॉंसर किया तो हम ये देख रहे हैं कि रिजेक्शन जो हमारे जिन्दगी में गहराई से शामिल है और सच बात तो ये है कि दोस्तों हम भी तो रिजेक्ट करते हैं ये हमारा डेवलप्मेंट हमारा एवलूशन ही ऐसे हुआ कि हम कुछ चीजों का एकसेट करते हैं और कुछ चीजों को रिजेक्ट करते हैं हम हर चीजों को evaluate करते रहते हैं कि ये चीज हमारे लिए कितनी अच्छी है, ये हमारे लिए कितनी सूजगार है, ये चीज हमारे लिए कितनी नुकसान दे हैं और इसे हिसाब से हम एडिस्चेल लेते हैं। हम एक आटोवाले से पूछते हैं कि एर्पोर्ट से लोगे और आटोवाला कहता है कि नहीं, मैं एर्पोर्ट नहीं जाऊंगा अब वो रिजेक्शन ही तो है आप अपने आफिस में कोई एक प्रबोजल रखते हैं और आपका बास कहता है कि नहीं इसमें वो वर्थ नहीं है और आप मायूस जाते हैं हम मार्केट भी जाते हैं तो कोई एक चीज खरीदने के लिए दस्यों चीज देखते हैं जो जब दस्यों चीज देखते हैं तो कोई एक लड़की चुनी जाती है बागी नौ रिजेक्ट उसी तरह लड़कियों के जो पिता है वो दस्यों जगह घुमते हैं हो जाते हैं लड़की के लिए लड़का देखने के लिए कोई एक चुना जाता है बागी सब रिजेक्ट तो ये रिजेक्शन जो है हमारे जी हमारे सीपियन्स की यात्रा है, जो आज हम हम होमो सीपियन्स कहलाते है, उनकी जो यात्रा है, वो इसी से बनी ही है, जहां कहीं सेलेक्शन है, और कहीं रिजेक्शन है, ठैंक यू.